नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। रीवा लोकायुक्त पुलिस ने सहकारिता विभाग के दो भ्रष्टाचारी अधिकारियों को बेनकाब किया है। सूत्रों की माने तो सहकारी निरीक्षक और प्रभारी सीईओ सरकारी उपभोक्ता भंडार को दस हजार रुपए की रिश्वत के साथ ट्रैप किया गया है। दावा है कि दोनों अधिकारी सहकारी समिति धुरेहटा के वर्ष 2020-21 की ऑडिट कार्य के बदले पहले भी पंद्रह हजार रुपये ले चुके थे। मध्य प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य है जो खुद की स्टार्टअप पॉलिसी लॉन्च करने जा रहा है। तेरह मई को प्रदेश में स्टार्टअप पॉलिसी प्रधानमंत्री मोदी जी लॉन्च करेंगे। यह स्टार्टअप पॉलिसी इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर से लॉन्च होगी। यहां पर CM Shivraj Singh चौहान और एमएसएमई मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा मौजूद रहेंगे, जबकि PM Modi वर्चुअल रूप से जुड़ेंगे। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी गुरुवार को इंदौर में रहेंगे। वे इंदौर में कई आयोजनों में शिरकत करने के साथ ही 101 फीट का तिरंगा भी लहराएंगे। इसके पहले वह पूर्व लोकसभा स्पीकर व पद्म भूषण सुमित्रा महाजन पर लिखी गई पुस्तक का विमोचन करेंगे। महानगर विकास परिषद व महाराष्ट्र साहित्य सभा के बैनर तले पूर्व लोकसभा स्पीकर के कार्यकाल पर मेधा किरीट द्वारा पुस्तक लिखी गई है। प्रभात प्रकाशन ने इसे प्रकाशित किया है। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हमारे छोटे-छोटे बटुक विद्यार्थी जो संस्कृत का अध्ययन कर रहे हैं, उन्हें छात्रवृत्ति दी जाएगी। हमने तय किया है कि शासन संधारित मंदिरों में सभी पुजारियों को पाँच हजार मानदेय दिया जाएगा। परशुराम जी की जीवनी पाठ्य पुस्तकों में पढ़ाई जाएगी। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि दतिया को आपने पुलिस का स्कूल, मेडिकल कॉलेज दिया। कोरोना काल में ऑक्सीजन की कमी एक दिन दतिया में नहीं आई। Fisheries college, law college Datia को एजुकेशन का हब बना दिया। मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी के लिए टैलेंट सर्च पाँच से सत्रह मई 2022 तक। महानगर विस्तार के साथ ही इंदौर को अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट की सौगात मिलने वाली है। इंदौर से करीब 45 किलोमीटर दूर आकार लेगा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। Indore Collector श्री मनीष सिंह ने कहा कि शहर की वायु गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, आरटीओ एवं ट्रैफिक पुलिस द्वारा अब से नियमित रूप से वाहनों की पीयूसी सर्टिफिकेट की चेकिंग की जाएगी। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।